ये चैनल के वल मनोरंजन के लिए हैं, हम किसी भी तरह के अंदविश्वास को बढ़ावा नहीं देते सब्सक्राइब करें और देखें फ्राइडे एक दिल देहला देने वाली होरर स्टोरी बिना घबराए बेल आइकोन प्रेस करना ना भुलें आज पापा को गुज़रे बीस सार हुए, मैं उन्हें आज भी बहुत मिस्स कर दी आज उनके कमरे से मुझे करन पिशाची नुसारुना की किताब में थी और मेरी यादे फिर से तंसाथ होते, करन पिशाची यह एक ऐसी खतरना मंतर साथ है, इससे साथर अपने मंतरों से एक पिशाची ने को खुश करते है और वो पिशाची ने अपने साथर को किसी ही सवाल का जवाब उसके कान में देके उसे खुश करती है सवाल कैसा भी हो, चाहे पूल का लो या वर्तमान का लो, उसके पास हर सवाल का जवाब उता है लेकिन अगर यही करन पिशाची नाराज हो बेगी, तो ये वर्तमान कभी श्राफ में बदब जाए, ये कोई नहीं करता सब्सक्राइए ये बहुत साल पहें रखेंगा, तब हम बहुत करेंगे हमारी जव्मों सावका में दोपे से हरपने जाए, हाने पीने के भूलारे लगे, हम लोग पूरी तरह से कंगाल हो गए तब हुँ मेरे पापा को उनके दोस्तें करन पिशाची में साधना के बारे में बता आए, तो मेरे पापा तो ये आग्दी रास्ता में जाए उन्होंने इत्तालिस दिन की पड़ी साधना के और इसके चलतें उन्होंने एक गड़ पिशाची में कुछ करने पापा अब शहर आ गए थे, जो भी कुछ पैसा बचा था, उन्होंने वो शेर मार्केट में लगाए, उनकी करन पिशाची में कौन से शेर्स के भावड़ने या गिर्मेबाले हैं, जब उनके कान में पता थी, ना दूफ पापा में नहीं जगार नोस्ता, और तो यह सारा पैसा दा है, दिखते दिखते हम लोग फोड़े ही दिन में रही से थे, हमारे पैस अब सब खुछ था, पापा से बड़े बड़े लोग मिलने आते और उनकी सदा लेते हैं, एक दिन पापा की दोस्ते हमारे घर में सप्राइज पार्टी रखे, क्योंकि पापा पाहर घरी भी जाना अवोइड करते हैं, उसी रात से पापा अजीब सा बता करनी रखे, तीन रात वो अपने आपको कम्रे में पन करते हैं, और चिलाते रखे, शायद क किसी की बड़गर से तंग आया, मुझे या मम्मी दोनों को अंदर आना मना थे, पूरा दिन शराप की नशे में दूप, अपने कान में रुई डालते और अपना सरकस के बांग जलते थे, किसी भी डॉक्टर को बिमारी का पता नहीं चल रहा था, एक दिन तंग आकर, मेरी मम्मी ने एक तांतरिक को उलाया, इसने कहा कि पापा की कर्ण पिशाचिनी को हदो शराप और मांसाहरी खाना देना पड़ता, वो अपने सा अदर को किसी दूसरी औरत के साथ बदाश नहीं कर सकती, और तो और अपनी पत्नी, बेटी, मा या बेहन के साथ भी नहीं, पापा रोज शराप पीकर चिलाते रहते, उन्होंने शेयर मार्केट में ट्रेडिंग करना भी बन किया था, पापा ने खाना पीना छोड़ते, उनकी तबियत खराब होने लगी थी, क्योंकि उनकी कर्ण पिशाची ने नारस होने के करें, दूदा दिन पापा के काम में वो चिलाते रहती, एक मिनट भी शांत नहीं होती थी, और बार दो यहीं बताती है, क्योंकी बेटी, यानी मेरी मौत कैसे होती है, यह सुनके मेरे बापा और जीत थे, चिलाते ताकि कुछ सुनाई ना दे, इसलिए उनको एक कमरे में बन कर लिया था, एक दीन अचानद, उनके चिलाने की आवाज बन हो, उनके गुजरने के दो मेहने बाद, मुझे उनका यह लेटर में, कर्ण पिशाची ने से चुटकर पाने के लिए अपने जान दिया था, यह खार, प्रॉपर्टी, सब पापा की कारण ही था, हमारी स्थिती सुदार में के लिए पापा ने अपना बलिदान दिया था, आज फिर मुझे लगता है, कि मेरे पापा यह हम क्यों हो, मेरे साथ, अगर उनकी करने की शाची ने, अ हमारा इंस्टाग्राम और फेस्बुक पेज जरूर फॉलो करें, अगर आपके पास ऐसी ही कोई कहानी हो, तो हमें कमेंट बॉक्स में भीजे, हम कोशिश करेंगे, कि अगली अनिमेटेड स्टोरी आप के होगी